हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल Currentstudy पर स्वागत है। दोस्तों हम बात करेंगे पॉलिटेक्निक थर्ड सेमेस्टर में Digital electronics की। दोस्तों ये Digital electronics का तीसरा वीडियो है, अर्थात ये फर्स्ट चैप्टर का पार्ट नंबर थ्री है। आज आपका जो पॉइंट है, कह सकते हैं टॉपिक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें हम आपसे बात करेंगे Octal नंबर सिस्टम की, और इसके अंतर्गत आपको तीन टॉपिक कंप्लीट किया जाएगा कि Octal नंबर को डेसिबल में कैसे चेंज करते हैं, Octal नंबर को बाइनरी में कैसे चेंज करते हैं, और फिर बाइनरी को Octal में और डेसिबल को Octal में किस प्रकार से चेंज किया जाता है, ये कन्वर्जन कैसे होता है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, और पिछले के दो वीडियो आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, वहां से आप आसानी से देख सकते हैं। और दोस्त अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो अगर आप टेलीग्राम यूज करते हैं तो जाइए वहां पर आप सर्च करिएगा Currentstudy, लेकिन आप इस प्रकार से सर्च करिएगा कि वहां पर आपको आसानी से मिल जाए। तो दोस्त करंट और स्टडी के बीच बिल्कुल स्पेस नहीं रखिएगा, दोनों एक साथ सर्च करिएगा टेलीग्राम पर, इसको ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर दोस्त ऑफिशियल, जैसा कि आपको पता है वेबसाइट है हमारी current study dot O R G, तो आप सभी के लिए उसको बनाया गया है। तो उसमें जो इंपॉर्टेंट पोस्ट लिखा जाता है आर्टिकल, उसको मैं वहां पर भेज देता हूं, जिससे बहुत से स्टूडेंट उसको पढ़कर सारी चीज़ों को समझते हैं। तो आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइएगा, आपके लिए बेहतर होगा। चलिए आज मैं जिस टॉपिक की बात करने वाला हूं दोस्त, ये Octal नंबर सिस्टम है। Octal नंबर आपसे नाम से ही वाकिफ हो रहा है कि Octal नंबर सिस्टम का जो बेस होता है वो एट होता है। जैसे बाइनरी नंबर सिस्टम का बेस कितना होता है, दो, क्योंकि इसमें वन और टू बाइनरी में कितने होते हैं, वन, जीरो और वन आपका होता है बाइनरी में, तो इसलिए उसका बेस आपका दो होता है। और Octal में आपका टोटल एट होता है, इसलिए इसका बेस कितना होता है, एट। और अगर हम बात करें Octal नंबर सिस्टम के मैक्सिमम मान कितने होते हैं, तो जीरो से सात तक Octal नंबर सिस्टम के मान होते हैं। अगर इसकी हम वैल्यू की बात करें तो मैक्सिमम वैल्यू जीरो से सेवन तक होती है, और अगर आप जीरो को लेकर यहाँ पर गिनेंगे तो टोटल कितना होगा, एट। ध्यान दीजिएगा जीरो को लेकर गिना जाता है तभी यहाँ पर टोटल एट होते हैं, जिसे Octal नंबर सिस्टम कहते हैं। चीज़ों को थोड़ा समझते चलेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, धीरे धीरे मैं चीज़ों को समझाऊंगा। यहाँ पर जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, देखिए दोस्त यहाँ पर आपको ये दशमलव लगा है, दशमलव के इस साइड में, अर्थात ये जो आपको दशमलव लगा है इसके इस साइड में एलएसबी कहते हैं और इसको एमएसबी, अर्थात इसे लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट बोलते हैं और इसे मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर आप दशमलव के पीछे जाएंगे तो एट के पावर माइनस वन करेंगे। ठीक है, जो यहाँ पर वैल्यू रहेगी उसको यहाँ पर हम एट के पावर माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहाँ पर मान लीजिए टू वैल्यू है तो एट के पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे। तीसरे नंबर पर कोई वैल्यू रहेगी उसके एट के पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। अर्थात पीछे की ओर यहाँ पर एट के power minus one minus two minus three जाएंगे और आगे की तरफ दशमलव की आगे की तरफ एट के पावर जीरो, एट की पावर वन, एट की पावर टू, इस प्रकार से आप चलेंगे। तो जिधर आपका बढ़ता है मान उसे मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कहते हैं। ये बाएं तरफ को मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट और दाहिने तरफ को जिसका मान कम होता जा रहा है वो है आपका लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट। चलिए अब इंपॉर्टेंट पॉइंट के चलते हैं। अब आप यहाँ पर आशा करते हैं ये चीज़ समझ गए होंगे कि Octal नंबर सिस्टम का बेस एट होता है और जीरो से सात तक इसकी वैल्यू होती है, ठीक है। और ये पॉइंट आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि दशमलव के पीछे इस प्रकार प्रोसेस चलता है और दशमलव के जस्ट आगे इस प्रकार से। चलिए यहाँ पर मेन पॉइंट है कि Octal नंबर सिस्टम में Octal नंबर को डेसिबल में किस प्रकार से परिवर्तित किया जाता है, जो कि आपके पेपर में पूछा जाता है। देखिए Octal नंबर संख्या जो होता है वो डेसिबल में बदलने के लिए Octal संख्या के प्रत्येक अंक को एट के पावर माइनस वन से गुणा किया जाता है और इसके पश्चात सभी गुणनफलों को जोड़कर Octal संख्या के डेसिबल संख्या प्राप्त की जाती है। सिंपल सा मान है दोस्त, जैसे ये आपको सिक्स फाइव एट एक एग्जाम्पल के तौर पर हमने लिया सिक्स फाइव फोर, तो ये आपको क्या दिया है, एक Octal संख्या दिया है। इस Octal संख्या को डेसिबल तुल्यांक या डेसिबल नंबर में जब आपको बदलना है तो उसके लिए क्या करना होगा कि प्रत्येक Octal संख्या को यहाँ पर एट के पावर माइनस वन से आपको मल्टीप्लाई करना होगा। मल्टीप्लाई करने के बाद सभी को ऐड करना होगा, जो वैल्यू आएगी वो आपका डेसिबल में होगा। देखिए अब डेसिमल में मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल को यहाँ पर लगाकर आपको क्लियर बताता हूँ। देखिए हमने क्या किया, सिक्स फाइव फोर आप एक डिब्बे के अंदर जितनी वैल्यू रहेगी उतने आप डिब्बे बनाएंगे, जिससे आपको आसानी से विजुअल होगा, इसलिए हमने यहाँ पर डिब्बे का यूज करते हैं, ठीक है। सिक्स फाइव फोर हमने एक डिब्बे के अंदर लिख दिया। हमने क्या बताया कि दशमलव के जस्ट आगे, यहाँ तो कोई दशमलव दोस्त लगा नहीं, तो आपका यहाँ पर क्या है कि इसके आगे जो यहाँ पर वैल्यू यहाँ से स्टार्ट होती है, जब आप पीछे की तरफ से चलते हैं तो एट की पावर जीरो, एट की पावर वन, एट की पावर टू, ये इस प्रकार से आपका प्रोसेस चलता है। चूंकि हमने आपको क्या बताया, एट की पावर माइनस वन से सभी को मल्टीप्लाई करते हैं, तो एट की पावर एन माइनस वन, तो एन की वैल्यू यहाँ पर कितनी है दोस्त, ये आपका पहले नंबर पे है, ये दूसरे नंबर पे है, ये तीसरे नंबर पर है, तो पहले पे है मतलब एन की वैल्यू वन हुई, तो वन माइनस वन करेंगे तो एट की पावर कितना आ जाएगा, जीरो, इसलिए पहले पे एट की पावर जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं। इसी प्रकार हम दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर एन की वैल्यू आपकी टू हो गई, यहाँ पर एन की वैल्यू वन है, यहाँ पर आपका टू है और यहाँ पर आपकी एन की वैल्यू थ्री है, तो एट की पावर एन माइनस वन मतलब एट की पावर टू माइनस वन करेंगे तो एट की पावर वन आएगा, तो फोर इंटू एट की पावर वन करेंगे। इसी प्रकार आपका लास्ट एन बराबर थ्री यहाँ पर वैल्यू होगा, तो एन एट की एट की पावर थ्री माइनस वन करेंगे तो आपका हो जाएगा एट के पावर टू, तो सिक्स इंटू एट के पावर टू। हमने आपको क्या बताया, जब आप Octal नंबर सिस्टम में Octal नंबर को डेसिमल में चेंज करते हैं, जब Octal को अर्थात एट वाले बेस को आप डेसिमल में चेंज करते हैं तो जो आपको Octal नंबर दिया रहेगा उसको आपको इस प्रकार से पहले लिखना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर पीछे की तरफ से चलते हुए यहाँ पर आपको पहले में एट एट की पावर जीरो से मल्टीप्लाई करना है, फोर जैसे है तो फोर इंटू यहाँ पर एट की पावर कितना करेंगे, वन से मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर आप क्या करेंगे, फोर इंटू एट की पावर कितना करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे। इस प्रकार से यहाँ पर करेंगे। और इसको करने के बाद ये स्टेप नंबर आपका वन हुआ। स्टेप टू में ये होता है दोस्त कि स्टेप टू में ये सभी मान को आप इन गुणनफल को जोड़ लेंगे और जोड़ने पर जो मान आएगा वही आपका किसमें होगा, डेसिमल तुल्यांक होगा। तो सिंपली हमने एट इंटू सिक्स इंटू एट के पावर टू प्लस, देखिए यहाँ पर प्लस और यहाँ पर प्लस फोर इंटू एट की power one plus five into eight की पावर जीरो। इसको हम यहाँ पर करेंगे तो सिक्स इंटू आपका कितना हो जाएगा, चौंसठ से मल्टीप्लाई होगा, आठ नहीं चौंसठ प्लस फोर इंटू एट होगा। यहाँ पर आपका एट की पावर जीरो की वैल्यू जो होगी वो वन होगी, तो फाइव इंटू वन हो जाएगा। तो सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने हो जाएंगे, छः चौके चौबीस, छः छंग छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, अर्थात आपका यहाँ पर तीन सौ चौरासी होगा और आठ चौक आपका बत्तीस प्लस पाँच, इसको आप टोटल ऐड कर लीजिए, आपका आ जाएगा चार सौ इक्कीस। चार सौ इक्कीस टोटल जोड़ने पर आएगा। अब ये आपका डेसिबल में चेंज हो चुका है और डेसिबल का जो बेस होता है वो कितना होता है, डेसिबल का आपका टेन होता है। तो इसीलिए आप चार सौ इक्कीस का होल बेस कितना करेंगे, आप टेन करेंगे। तो ये आपकी कंप्लीट आंसर आ गया। तो जब आपसे कोई बोलता है कि भाई साहब ये आपको Octal संख्या है, इसे डेसिमल में चेंज करिए, तो सिंपल आपको यहाँ पर डेसिमल की जो यहाँ पर वैल्यू रहेगी उसमें आप एट के पावर माइनस वन से सभी को मल्टीप्लाई करके जोड़कर जो आएगा वही आपका आंसर होगा। जैसे यहाँ पर आपने देखा, यहाँ पर एन की वैल्यू वन है, यहाँ पर आपकी एन की वैल्यू टू है, यहाँ पर एन की वैल्यू थ्री है, तो वहाँ पर वन माइनस वन करेंगे तो जीरो होगा। वही चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका टू माइनस वन होगा तो एट की पावर वन, यहाँ पर आपका थ्री माइनस कितना होगा, थ्री माइनस वन होगा तो एट के पावर टू। आशा करते हैं ये चीज़ आपने समझ चुके होंगे दोस्त। सबको मल्टीप्लाई करके जोड़ लेना है, फिर पावर में आपको टेन कर देना है, बेस में आपको टेन देना है, वही आपका आंसर होगा। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी आपने Octal संख्या को डेसिमल में चेंज किया, अब Octal संख्या को हम बाइनरी में परिवर्तित करते हैं। बाइनरी बोले तो जीरो और वन के फॉर्म में जो होता है, ठीक है, बाइनरी, ठीक है, और इसका बेस कितना होता है, दो होता है। क्यों? क्योंकि जीरो और दो ही इसकी, जीरो और वन दो ही इसकी वैल्यू होती है बाइनरी में। तो जब Octal को बाइनरी में चेंज करेंगे तो उसके लिए क्या प्रोसेस है समझिएगा। जैसा कि आपको पता है कि Octal संख्या का बेस एट होता है, अतः इसका जो अधिकतम मान होता है सात होता है। अधिकतम मान कितना होता है, सात होता है। मतलब आपका जो जीरो से स्टार्ट होता है कहां तक जाता है, सेवन। तो अधिकतम वैल्यू कितनी हुई, सेवन। चलिए आपका नेक्स्ट पॉइंट है कि Octal संख्या के प्रत्येक डिजिट जीरो से सेवन के लिए बाइनरी आपका तुल्यांक निश्चित होता है। ये आपका ध्यान रखिए, अभी तक डेसिमल तो आपने निकाला, लेकिन Octal संख्या से बाइनरी में जो आपका तुल्यांक होता है वो फिक्स है, अर्थात उसको आपको याद करना होगा। मैं एक आपको तरीका बताऊंगा, अगर आपको अच्छा लगे तो इस प्रकार से आप याद कर लीजिएगा, आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा। देखिए दोस्त, Octal नंबर में आपका पता है जीरो से सेवन तक Octal नंबर है, तो सभी zero one two three four five seven ये सभी का अलग अलग इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये Octal नंबर यहां पर लिखा हुआ है, ये आपका इक्विवेलेंट binary नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए अगर आपका यहां पर जीरो से स्टार्ट करते हैं, जीरो से कहां तक है दोस्त, जीरो से सेवन तक है। तो अगर हम बात करें यहां पर जीरो से स्टार्ट करते हैं तो जीरो का octal नंबर जो आपका होता है उसका बाइनरी में चेंज करेंगे तो बाइनरी इक्विवेलेंट होता है तीन बार आपको जीरो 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 लिखना है, अर्थात जीरो का जो ये octal नंबर है उसका बाइनरी चेंज करेंगे तो वो भी आपको जीरो जीरो प्राप्त होगा। चलिए नेक्स्ट आपको दोस्त ये होता है कि अगर आपसे वन से वन octal नंबर है उसका आपसे पूछा जाता है कि आप बाइनरी, देखिए अभी आपका दोस्त ये बाइनरी, अभी octal से हम बाइनरी चेंज कर रहे हैं, अभी आगे के स्टेप में बाइनरी से octal चेंज करना होगा, इसलिए इस चीज़ को आपको याद करना बेहद जरूरी है। और कैसे मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, एक बार आप यहाँ पर धीरे से देखते चलिए। ये वन की वैल्यू है दोस्त, यहाँ पर आप देख रहे हैं वन की वैल्यू वन ही है, ठीक है, वन है तो आप जीरो को आगे समझ लीजिए कि दो आगे जीरो है लेकिन पीछे आपका वन है। चलिए उसके बाद आपका दोस्त टू का यहाँ पर zero one zero one zero है, ठीक है, जीरो वन जीरो, थ्री का आपको जीरो वन वन है। एक चीज आप यहाँ पर देखिए, एक कॉमन आप यहाँ पर देखिए कि जीरो का तो जीरो हो गया, आप ऐसे याद रखिए कि जीरो वन जीरो वन, ठीक है, और उसके बाद आपका फिर टेन, फिर इलेवन, ऐसे आप रखिए यहाँ पर जीरो वन फिर टेन और इलेवन, और यहाँ पर आप ध्यान से नीचे देखेंगे इलेवन के खत्म होने के बाद फिर जीरो वन टेन इलेवन, ऐसे याद रखिए। सुनिए यहाँ पर आगे आपको तो जीरो जीरो है, ये तो आपको यहाँ पर याद रखना है, और इसमें आगे आगे आप यहाँ पर वन वन कॉमन समझिए कि यहाँ पर तीन के बाद जो आपका चार पाँच छः सात होगा, इसमें आगे वन है, लेकिन पीछे का आपको बहुत सिंपल है, पीछे आपका क्या है दोस्त, जीरो के बाद आपका वन है, वन के बाद आपका टेन है, टेन के बाद आपका इलेवन है, ठीक है। और अगर आपको ऐसे नहीं याद होता तो आपको पता है कि यहाँ पर जीरो का तो जीरो है, इसका तो कंफर्म है आपका, इसका आपका मान लीजिए वन का वन होगा और टू का आपका टेन होगा, और टेन और वन को ऐड करेंगे तो कितना होगा, इलेवन होगा। ये आपका सेकेंड टाइप, ऐसे आप समझ सकते हैं कि जीरो वन टेन और वन और टेन मिलकर यहाँ पर इलेवन हो गया, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पर दोस्त आपको पहले जीरो फिर वन फिर टेन और टेन और वन जुड़कर इलेवन हो जाएंगे। और हमने बता दिया आगे आपका यहाँ पर याद रखना है कि आगे यहाँ पर चार में चार से स्टार्ट होकर सेवन तक आपका चारों क्या होगा, वन वन आगे होगा, और वन से लेकर जीरो से लेकर थ्री तक आगे जीरो जीरो होगा। मतलब कुल मिलाकर मैं आपको याद करने का तरीका बता रहा हूं, इस प्रकार से आप थोड़ा कॉमन समझ के चीज़ों को याद कर लीजिए जिससे आगे आपको काम आएगा, ठीक है। ये इसके लिए फिक्स है, फिर से कह रहा हूं ये फिक्स है, जीरो के लिए जीरो जीरो जीरो, वन के लिए जीरो जीरो वन, जीरो टू के लिए जीरो वन जीरो, थ्री के लिए zero zero one, zero one one, ठीक है। इसी प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं एक मिनट यहाँ पर रोक देता हूँ, ये देखिए आसानी से आप देख लीजिए, ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिए ये चीज़ें हैं, ठीक है। उसके बाद आप चलते हैं आगे की स्टेप में, यहाँ पर आगे हम बढ़ते हैं, उसके बाद आइए देखते हैं अगला स्टेप क्या है। चलिए अगला दोस्त यहाँ पर अब आपको हम बताते हैं कि octal संख्या को बाइनरी में जो हमें आपको रूल अभी बता रहे थे वो कैसे चेंज होता है। तो ये आपको Octal दिया, Octal आप कैसे पहचानेंगे, आपको थ्री सिक्स फोर दिया है, इसका आपको बेस एट दिया रहेगा, यहाँ पर आपसे लिखा है या सामने आपसे यहाँ पर लिखा रहेगा कि Octal संख्या को बाइनरी में चेंज करिए, तो ऐसे आप समझ सकते हैं। अगर वहां पर Octal संख्या नहीं लिखा तो इसका बेस एट लगाए तो आप ऐसे ही समझ लीजिएगा कि ये Octal में है, ठीक है। तो चलिए Octal नंबर आपका थ्री सिक्स फोर है, इसके अंदर कितनी वैल्यू है थ्री सिक्स फोर, तो इसको डिब्बे के अंदर रखिए थ्री सिक्स फोर। अब यहाँ पर वही हमने कहा कि याद करने का फायदा ये है कि अभी आपको अगर थ्री की वैल्यू पता होती कि बाइनरी में थ्री की वैल्यू क्या होती है, सिक्स की, फोर की वैल्यू क्या है, तो आप तुरंत लिख देते। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए फोर की वैल्यू हंड्रेड है, आपको यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं फोर की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड है, ठीक है। थ्री की वैल्यू कितनी है, जीरो इलेवन है, ठीक है। इसी प्रकार और यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री की वैल्यू जीरो इलेवन है, फोर की वैल्यू वन कह सकते हैं हंड्रेड है, और सिक्स की वैल्यू आप वन वन जीरो देख सकते हैं। आप यहाँ पर देख लीजिए सिक्स की वैल्यू वन वन जीरो है। मतलब मेरा कहने का सिंपल सा मतलब दोस्त ये है कि जब आप दो चार क्वेश्चन इस प्रकार के लगाएंगे तो यहाँ पर आपको नंबरिंग भी याद हो जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप ऐसे याद रखिए जीरो वन टेन इलेवन, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होगा जीरो वन टेन इलेवन, और ये आगे यहाँ पर चार के बाद वन वन है, ऊपर आपका चार के बाद ऊपर जो है जीरो जीरो है, ठीक है। Zero one eleven zero one और यहाँ पर आपका जीरो वन टेन इलेवन, ऐसे आप याद रखिए। चलिए मैं यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को फिक्स करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्त क्या है, थ्री सिक्स फोर जो आपको दिया रहेगा उसको आप ऐसे लिख सकते हैं, जो भी रहेगा उसके नीचे वही आपको बाइनरी नंबर लिखना है। अभी जो मैं आपको दिखा रहा था कि फोर का आपका बाइनरी नंबर कितना होता है, Octal से बाइनरी में चेंज करेंगे तो बाइनरी नंबर आपका टेन होता है, सिक्स के लिए आपका वन वन जीरो होता है, थ्री के लिए जीरो वन वन होता है, ये फिक्स है। और इसी को क्या करना है, आपको सभी वैल्यू को एक साथ लिख देना है। अर्थात अगर हम कहें इसका आंसर कितना आया तो इसका आंसर दोस्त जीरो वन वन, ठीक है, one one zero one zero zero, और इसका पूरे का हम बेस करेंगे कितना टू, चूंकि अब आपका Octal बाइनरी में चेंज हो रहा है, ठीक है। जब बाइनरी में चेंज करेंगे तो आप बेस में टू लगाएंगे। तो सिंपल सा आपको यहां पर समझ में आएगी थ्री सिक्स फोर की आप अगर मतलब जो आपका जीरो से सेवन तक Octal नंबर है बाइनरी में चेंज करने पर जो प्राप्त होता है उसको आपको याद रखना होगा। जब आप उसे ट्रिक के माध्यम से याद कर लेंगे तो आप आसानी से यहां पर तुरंत पुटअप करेंगे इसके नीचे और आपको तुरंत यहां पर आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं ये चीज आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला दोस्त पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि अब बाइनरी नंबर को Octal नंबर में परिवर्तित करना है। अब देखिए इसका कन्वर्जन कैसे होगा। अभी आप Octal से बाइनरी में किए हैं, आप बाइनरी को Octal करेंगे। बहुत ही सिंपल है, ध्यान समझिएगा। कहा गया दोस्त कि बाइनरी संख्या को Octal में परिवर्तित करने के लिए एलएसबी से प्रारंभ कर तीन तीन बिट्स के समूह बनाए जाते हैं और इसके बाद प्रत्येक समूह के लिए उसके तुल्य Octal संख्या लिख दी जाती है। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। LSB least significant bit की तरफ से ही आपको स्टार्ट करना है, ना कि एमएसबी अर्थात मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। देखिए ये जो आपका यहां पर बनता है स्केल, इसमें जो आपका स्केल है इधर वाली आपकी वैल्यू होती है एलएसबी और इधर वाली एमएसबी।
तो आपको इधर जब नंबरिंग आप करेंगे, तीन तीन का जोड़ा बनाएंगे, तो आप इधर से स्टार्ट करेंगे, कह सकते हैं आप दाहिने तरफ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर L S B least significant bit की तरफ से, ठीक है। तो चलिए मैं आपको क्वेश्चन की तरफ ले चलता हूं तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो यहाँ पर यही करना है कि तीन तीन बिट बनाकर आपको बाइनरी को Octal में चेंज करना है। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, इसको आप समझिए। क्वेश्चन ये आपको दिया है, ये बाइनरी नंबर है। बाइनरी तो आप आसानी से पहचान जाते हैं दोस्त, बेस में भी आपका यहाँ पर टू तो दिया है, ये तो है ही। साथ में बाइनरी में सदैव आपको जीरो और वन के अलावा, जीरो वन के अलावा कोई भी नंबर आपको एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिलेगा। जैसा आप देखिए, चूंकि बाइनरी आपको पता है कि जीरो और वन ही बाइनरी में होता है, बेस उसका जो होता है टू, जीरो और वन ही होता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है। तो ये आपको बाइनरी नंबर दिया गया है, इसको Octal में चेंज करना है। तो हमने क्या बताया, बाइनरी को Octal में चेंज करते समय बाइनरी नंबर के तीन तीन जोड़े बना लीजिए, ठीक है। तो सिंपल सा, लेकिन जोड़ा किधर से बनाएंगे, तो जोड़ा आप पीछे की तरफ से इस साइड से बनाएंगे, ना कि आगे की तरफ से। क्यों? चूंकि ये आपका एल एस बी है और ये एम एस बी है, पीछे की तरफ से लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट की तरफ से आपको बनाना है। तो हम यहाँ पर तीन तीन बिट का समूह बनाते हैं। तो सिंपल सा आप देखिए, अगर यहाँ पर आप देखिए तो ये आपका पहले ये हो जाएगा जीरो वन जीरो, ठीक है, एक ये बन गया, एक जीरो वन जीरो एक ये बन गया। अब देख रहे हैं आपका यहाँ पर आगे वन वन ही बचा, अर्थात तीन वैल्यू नहीं है और तीन तीन का जोड़ा हमको बनाना है। तो यहाँ पर पहले आप वन वन लिख देंगे, उसके आगे आप आसानी से जीरो लगा देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखिए दोस्त, हमने वही किया है, यहाँ पर इसको हमने पहले बनाया जीरो वन जीरो। आप पीछे का तीन पार्ट देखिए, जीरो वन जीरो देखेंगे तो यहाँ पर आपका ग्रुप नंबर वन बन गया। हमको तीन तीन बिट में डिवाइड करना है, पीछे से जीरो वन जीरो हो गया, फिर उसके बाद बचेगा यहाँ पर जीरो वन जीरो, फिर आप यहाँ पर बना लिए ग्रुप नंबर टू, उसके बाद आपका यहाँ पर दोस्त बचेगा वन वन ओनली बचेगा। और यहाँ पर वन वन का हमें नहीं बनाना, हमें तीन तीन बिट का बनाना है, इसलिए आप इसके आगे आप जीरो का यूज कर सकते हैं। इसीलिए दोस्त यहाँ पीछे की तरफ से किया जाता है कि अगर आपको कोई वैल्यू कम पड़ रही तो आप जीरो को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप ग्रुप नंबर वन टू थ्री आप तीन यहां पर बना लेंगे और ये तीनों समूह जब आपके यहां पर, मतलब आपकी जित ग्रुप नंबर फोर फाइव सिक्स हो सकते हैं। कहने का मतलब है आपको तीन तीन बिट का ही बनाना है, ये तीन तीन वैल्यू बनाना है। क्योंकि आपको पता है कि जब आप Octal से बाइनरी में चेंज कर रहे थे तो उसमें तीन बिट की ही वैल्यू होती है। आपको पता है दोस्त कि आपका जैसे जीरो होता है उसकी आपकी बाइनरी में क्या होता है, जीरो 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 होता है। अगर वन की बात करते हैं तो इसका जीरो जीरो वन होता है। अगर हम टू की बात करते हैं तो जीरो वन जीरो होता है। तो ये क्या है, तीन तीन बिट की ही वैल्यू होती है, इसलिए इसको हम तीन तीन बिट में इसको डिवाइड करते हैं। हमारी बातों को आप क्लियर समझ चुके होंगे, हमारे कहने का मतलब क्या है, और आगे मैं शेयर करता हूं जिससे आप समझ पाएंगे। अब आपको क्लियर समझ में आएगा। देखिए अभी आपको यहां पर जीरो वन जीरो की वैल्यू कितनी प्राप्त हुई, टू प्राप्त हुई। दोस्त जब आप Octal के टू को बाइनरी में चेंज कर रहे थे तो उसकी वैल्यू जीरो वन जीरो आ रही थी, ठीक है। इसी प्रकार जीरो वन जीरो की वैल्यू कितनी है, टू है Octal में। यहाँ पर आपका जीरो वन वन लिखा है, इसकी वैल्यू थ्री है। हम आपको फिर से एक बार यहाँ पर दिखाना चाहेंगे जो हम यहाँ पर वैल्यू यहाँ पर लिखा है उसको मैंने कैसे लिखा है। यहाँ पर मैं आपको जो अभी चार्ट याद करा रहा था वही चीज़ आप देखिए। देखिए दोस्त, यहाँ पर मैं कह रहा था कि आपको जीरो जीरो वन की वैल्यू आपकी वन होती है, जीरो वन जीरो की वैल्यू कितनी होती है, टू होती है। तो उसी जीरो वन जीरो जो बाइनरी में आपका है उसको जब Octal में चेंज करेंगे, अर्थात उल्टा सीधा दोनों तरफ आपको चलना होता है। तो जब जीरो वन जीरो है तो आपका यहाँ पर टू लिख देते हैं, और जब वहां पर जीरो वन वन है, जब जीरो वन वन है तो उसकी जगह पर आप Octal में थ्री लिखेंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर हमने लिखा है, उसको यहाँ पर समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखिए दोस्तों, वहां पर आपका जीरो वन जीरो की जगह पर टू लिखा गया, जीरो वन जीरो की जगह पर टू लिखा गया और जीरो वन वन की जगह पर आपने थ्री लिखा, और जो आपको प्राप्त हुआ यही आपका Octal संख्या है, थ्री टू टू आपका यहाँ पर आंसर हो गया। और कह सकते हैं कि यहाँ पर बाइनरी को जब आप यहाँ पर Octal में चेंज करेंगे तो आपका थ्री टी टू को होल पावर कितना आ जाएगा, एट, या बेस में कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। यही आपका कंप्लीट आंसर हुआ। तो कह सकते हैं Octal को बाइनरी में या बाइनरी को Octal में चेंज करना बहुत ही आसान है। अब अगर आपको यहाँ पर बाइनरी दिया है तो इसका आप तीन तीन का जोड़ा बनाइए, जितना आपको जोड़ा बने उसका आप वैल्यू निकाल लीजिए। यहाँ पर जैसा यह जोड़ा बना और इसका आपको वैल्यू सभी का पता है, क्योंकि अभी सारणी आपने देखा, जो चार्ट देखा उसमें वन की वैल्यू अलग है, टू की वैल्यू अलग है, थ्री की वैल्यू अलग है। उसी प्रकार से यहाँ पर आपको नीचे तुरंत वैल्यू लिख देना है और उसी पहले थ्री है फिर टू है फिर टू है, इस प्रकार से लिख दीजिए और ये आपका आंसर आ जाएगा। आशा करता हूँ ये चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियर समझ में। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। चैनल पर आप पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आगे की और भी आपको अपडेट मिल सके। आपको और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप कमेंट कर दीजिएगा। वैसे हमने बता दिया है कि इलेक्ट्रिकल ब्रांच के सभी सब्जेक्ट को आपको यहाँ पर क्लियर किया जाएगा। धन्यवाद।